नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है भालचंद्र। Brahmandsiddhi Astro में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे दिनांक 22 अप्रैल 2023 का संपूर्ण राशिफल। उससे पहले आज के दिन का जो पंचांग है उसके बारे में चर्चा करेंगे। आज का जो दिन है शनिवार का है, शोभन नाम संवत्सर है, सूर्य का उत्तरायण चल रहा है, वसंत ऋतु है, वैशाख महीना है, शुक्ल पक्ष की द्वितीया है, नक्षत्र कृत्तिका है, योग आयुष्मा है। दिन का जो करण है वो कौलव है और जो रात का करण है वह तैतिल है। आज के दिन का जो गुलिक काल है वह शुरुआत होगा प्रातः छः बजकर एक मिनट से लेकर सात बजकर सैंतीस मिनट तक और अभिजित मुहूर्त दोपहर बारह बजकर एक मिनट से लेकर बारह बजकर उनचास मिनट तक का होगा। गुलिक काल और अभिजीत मुहूर्त दिन के शुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय आप ले सकते हो। उसी प्रकार आज के दिन का जो राहु काल है वह शुरुआत होगा सुबह नौ बजकर तेरह मिनट से लेकर दस बजकर उनचास मिनट तक और यमगंड काल दोपहर दो बजकर एक मिनट से लेकर तीन बजकर सैंतीस मिनट तक का होगा। राहु काल और यमगंड काल दिन के अशुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय बिल्कुल भी नहीं लेना। उसी प्रकार आज का जो दिन है अक्षय तृतीया का दिन है। महत्वपूर्ण जो भी खरीदारी आपको करनी है, सोना चांदी या फिर अन्य महत्वपूर्ण, वो आज के दिन आप कर सकते हो। आज का जो दिन है काफ़ी महत्वपूर्ण और शुभ फलदायी है। उसी प्रकार आज के दिन का जो चंद्रमा है, यह चंद्रमा पूरे दिन वृषभ राशि में भ्रमण करेगा। यह चंद्रमा नेपच्यून के साथ लाभ योग करने जा रहा है, शनि के साथ केंद्र योग करने जा रहा है। यह ग्रह स्थिति सामने रखते हुए बारह राशियों का राशिफल क्या होगा, इस विषय पर अब हम चर्चा करेंगे। तो सबसे पहली राशि है मेष राशि। मेष राशि के द्वितीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के व्यय भाव में से नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। आपके लाभ भाव में से शनि के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग भी करने जा रहा है। काफ़ी महत्वपूर्ण और शुभ फलदायी दिन है आपके लिए। खास करके आज के दिन कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिल सकते हैं, कुछ अच्छी इन्वेस्टमेंट हो सकती है, कुछ अच्छी खरीदारी भी हो सकती है। तो कुल मिला के देखा जाए तो दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है वृषभ राशि। वृषभ राशि में ही चंद्रमा का भ्रमण है और आप के लाभ भाव में से नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। दशम भाव में से शनि के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग भी करने जा रहा है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए। आज आपकी जो ऊर्जा होगी वो काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। आपके जो मित्र परिवार है उनसे आपको काफ़ी अच्छी मदद मिल सकती है, कुछ अच्छे अनपेक्षित लाभ वगैरह भी मिल सकते हैं। दिन काफ़ी अच्छा है। आज आपका जो कॉन्फिडेंस है वो भी काफ़ी अच्छा देखा जाएगा।
इसके बाद की जो राशि है वो है मिथुन राशि। मिथुन राशि के व्यय भाव में चंद्रमा का भ्रमण और दशम भाव में स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। भाग्य भाव में से शनि के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग भी करने जा रहा है। काफ़ी महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए। घूमना फिरना थोड़ा हो सकता है, थोड़े पैसे भी खर्च हो सकते हैं, लेकिन दिन काफ़ी अच्छे तरीके से बीत सकता है। आपका जो भी कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड कुछ अच्छी खबर भी मिल सकती है। तो कुल मिला के देखा जाए तो दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है कर्क राशि। कर्क राशि के लाभ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। राशि के भाग्य भाव में स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। आपके अष्टम भाव में से शनि के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग भी करने जा रहा है। काफ़ी महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए। आपके जो मित्र परिवार है उनसे आपके आज के दिन काफ़ी अच्छी मदद मिल सकती है, कुछ अच्छे लाभ वगैरह भी मिल सकते हैं। उसी प्रकार आज के दिन आपका जो मूड होगा वो भी काफ़ी अच्छा देखा जाएगा। सिर्फ आपको स्वयं के स्वास्थ्य के बारे में थोड़ा ध्यान देना होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है सिंह राशि। सिंह राशि के दशम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के अष्टम भाव में स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। सप्तम भाव में से शनि के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग भी करने जा रहा है। तो जो भी का आपका कार्य क्षेत्र है वहाँ पर के जो लोग होंगे उनसे आज आपकी हारमोनी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। आज आपका जो कॉन्फिडेंस है वो भी काफ़ी अच्छा देखा जाएगा। सिर्फ आपकी जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। इसके बाद की जो राशि है वो है कन्या राशि। कन्या राशि के भाग्य भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। राशि के सप्तम भाव में से नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। षष्ठ भाव में से शनि के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग भी करने जा रहा है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए। आज का जो दिन है आपको कुछ अच्छे इंट्यूशंस वगैरह आ सकते हैं, आपके कुछ अच्छे काम वगैरह बनते हुए नजर आएंगे। उसी प्रकार अगर आप विवाहित हो तो जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ भी आज आपकी हारमोनी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। इसके बाद की जो राशि है वो है तुला राशि। तुला राशि के अष्टम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के षष्ठ भाव में स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। आपके पंचम भाव में स्थित शनि के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग भी करने जा रहा है। स्वास्थ्य के बारे में थोड़ा ध्यान देना होगा। उस प्रकार आज के दिन आपको कुछ अनपेक्षित लाभ वगैरह भी मिल सकते हैं। अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो वहाँ पर छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। इसके बाद की जो राशि है वो है वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि के सप्तम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप के पंचम भाव में स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। चतुर्थ भाव में से शनि के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग भी करने जा रहा है। तो अगर आप विवाहित हो तो आपकी जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ आपकी हारमोनी बहुत ही अच्छी देखी जाएगी। उसी प्रकार उसी प्रकार अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो वहाँ पर भी आप दोनों में जो हारमोनी है वह काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। घर के जो बुजुर्ग व्यक्ति होंगे उनके स्वास्थ्य के बारे में थोड़ा ध्यान देना आवश्यक होगा।
इसके बाद की जो राशि है वो है धनु राशि। धनु राशि के षष्ठ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आपके चतुर्थ भाव में स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। आपके तृतीय भाव में से शनि के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग भी करने जा रहा है। तो जो भी आपका कार्य क्षेत्र है वहाँ पर के जो लोग होंगे उनके साथ आपकी हारमोनी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। उसी प्रकार आज का जो दिन है किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम डॉक्यूमेंटेशन के बारे में या फिर किसी को कोई कमिटमेंट प्रॉमिसेस करना है बिल्कुल भी नहीं करना। इसके बाद की जो राशि है वो है मकर राशि। मकर राशि के पंचम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आपके तृतीय भाव में से नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। आपके द्वितीय भाव में से शनि के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग भी करने जा रहा है। तो अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं, आज का जो दिन है बहुत ही अच्छा और शुभ फलदायी साबित होगा। घूमना फिरना ज़्यादा हो सकता है। आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ भी आज आपकी हारमोनी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। आज आपके जो खर्चे होंगे उसके ऊपर थोड़ा सा अमल करना आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है कुंभ राशि। कुंभ राशि के चतुर्थ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आपके द्वितीय भाव में से नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है और आपके राशि में से शनि के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग भी करने जा रहा है। तो आज का जो दिन आप घर पर रहना पसंद करोगे, आराम करना पसंद करोगे और वह आराम आपको मिलेगा भी। मोटे तौर पर अगर देखा जाए तो दिन आपके लिए काफ़ी ज़्यादा शुभ फलदायी साबित होगा। घर के जो लोग हैं उनके साथ आज आपकी हारमोनी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। इसके बाद की जो राशि है वो है मीन राशि। मीन राशि के तृतीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आपके राशि में स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। आपके व्यय भाव में स्थित शनि के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग भी करने जा रहा है। आज का जो दिन है थोड़ा सा एग्जॉस्टिंग साबित होगा। आज आपका घूमना फिरना ज़्यादा हो सकता है। महत्वपूर्ण काम भी आप हाथ में ले सकते हैं। खास करके आपके जो रिलेशनशिप में व्यक्ति है उनके साथ आज आपका जो समय है वो काफ़ी अच्छे तरीके से कट सकता है। आज के दिन किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय नहीं लेना। तो दोस्तों ये था दिनांक 22 अप्रैल 2023 का संपूर्ण राशिफल। आपको राशिफल कैसे लगा, आपने किस प्रकार से अनुभव किया, नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करना। और अपना जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro, इसे भी लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना। धन्यवाद।